Welcome to Carb Academy. और आज की क्लास में class eight mathematics chapter eight algebraic expression and identities का Exercise 8.1 को सॉल्व करेंगे। ठीक है, देखो 8.1 जो है ना बहुत इजी है और ये जो Algebra से हमारा जो एक्सरसाइज है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Algebra क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि सभी जगह आप आगे आने वाले क्लास नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ जो भी आप पढ़ने वाले हो उन सारे क्लास में आप लोग का ये Algebra काम में आता है, इसलिए Algebra चैप्टर को बहुत ही अच्छे से पढ़ना है, समझना है। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं। Exercise 8.1 है। फर्स्ट क्वेश्चन कि ऐड द फॉलोइंग, मतलब जो नीचे है ना इनको ऐड करना है। अब कैसे ऐड करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप अच्छे से देखिएगा, सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे समझाने वाले हैं। ठीक है, आइए हम फर्स्ट क्वेश्चन को राइट करते हैं। क्या है फर्स्ट का फर्स्ट, ये है आपका A B minus B C comma B C minus C A comma C A minus A B, ये आपका क्वेश्चन है। अब देखो इसे क्या करना है, ऐड करना है। ऊपर में लिखा गया है ऐड और ये तीनों अलग अलग है, तो ऐड कैसे करते हैं, तो देखो इसको ऐड करने के लिए सबसे पहले A B minus B C यहाँ पर लगा देंगे ब्रैकेट, ऐड बोला है ना तो बीच में प्लस लग जाएगा, ये हो जाएगा B C minus C A, उसके बाद ऐड लग जाएगा, उसके बाद C A minus A B और यहाँ पर ब्रैकेट लग जाएगा। अब देखो तो इसको कैसे लिखेंगे, अब ब्रैकेट को हटाएंगे, A B minus B C, ये देखो माइनस और प्लस है ना, सॉरी प्लस है तो प्लस बी सी, ये माइनस सी ए है तो माइनस सी ए, और ये प्लस है तो प्लस सी ए है तो सी ए, और ये माइनस ए बी। ठीक है, अब देखो तो क्या होगा, ए बी, यहाँ ए बी है और कहीं ए बी है क्या, यहाँ देखो ए बी है, ये प्लस है और ये माइनस है, ये दोनों क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ख़त्म। ये बी सी माइनस है और ये प्लस है, ये भी प्लस माइनस ख़त्म। ठीक है, ये माइनस सी ए है और ये प्लस सी ए है, सब खत्म, यानी कुछ नहीं बच गया, तो हमारा क्या बचा, जीरो। तो जीरो आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, सबको बातें समझ में आई ना, कोई डाउट नहीं है किसी को? चलो बहुत बढ़िया। अब इसका सेकंड देखो क्या है, A minus B plus A B, इसका सेकंड क्वेश्चन देखो, A minus B plus A B, ठीक है, comma B minus C plus B C है, प्लस बी सी है, comma C minus A, C minus A plus A C है, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन है। अब देखो इसे कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले देखो क्या करते हैं, इसे ऐड बोला है ना, तो हम पहले इसको ब्रैकेट में कर लेंगे, A minus B plus A B, बीच में क्या लगाएंगे प्लस, क्योंकि ऐड बोला है, और ये B minus C plus B C, फिर ऐड लगाएंगे, अगेन क्या होगा C minus A plus A C, ठीक है, इतना हो गया। अब देखो क्या करते हैं, ये A minus B plus A B, और ये प्लस से सबको मल्टीपल करेंगे, देखो प्लस बी होगा, प्लस माइनस माइनस सी होगा, plus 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 B C हो जाएगा, ये प्लस और C plus C plus minus minus A plus plus A C, ये देखो इतना हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, इसको देखेंगे कौन किसके साथ ऐड होगा या सब्ट्रैक्ट होगा। ए, ए कहीं है, देखो ए है, ए माइनस है और ए प्लस है, कट गया। ए माइनस बी है और ए प्लस बी है, कट गया। अब ए प्लस सी है, ए माइनस सी है, कट गया। ए बी है और कहीं ए बी है क्या, नहीं है, तो ए बी हमारा ज्यों का त्यों हो गया। A B C, B C कहीं है, नहीं है, तो बी सी ज्यों का त्यों लिख लेंगे। ए सी है कहीं, नहीं है, तो इसको ए सी को ज्यों का त्यों लिख लेंगे। ये देखो आपका आंसर हो जाएगा और मुझे उम्मीद है कि आप लोग को समझ में आया होगा, ठीक है। कोई डाउट नहीं है किसी को, सबको बातें समझ में आ गई। चलो अब हम इसका थर्ड देखते हैं, थर्ड भी है ना। थर्ड क्वेश्चन क्या है, थर्ड देखो, थर्ड क्या है, two P Q square, two P square Q square, ठीक है, minus three P Q, minus three P Q अब प्लस फोर, ठीक है, कॉमा ये five plus seven P Q, seven P Q minus three P Q square minus three P square Q square, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आ, इसको ब्रैकेट में रखेंगे, two P Q square minus three P Q plus four, और ऐड बोला है तो बीच में प्लस लग जाएगा, और ये five plus seven P Q minus three P square Q square, ठीक है। अब चलो अब ब्रैकेट को हटाएंगे, ये हो जाएगा two P Q square minus three P Q plus four, और ये देखो प्लस और प्लस प्लस फाइव, प्लस और plus seven P Q, plus और minus minus three P square Q square हो गया। ठीक है, समझ में आया सबको? अब देखो ये टू पी क्यू स्क्वायर है और यहाँ three P square Q square है, दोनों एक जैसा है ना, तो जो एक जैसा रहता है उनको क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो ये दो है प्लस में और ये क्या है माइनस में, तो माइनस प्लस घटता है ना, तो जब घटाएंगे तो कितना होगा, minus P square Q square. क्यों? क्योंकि तीन में से दो जाएगा तो एक आएगा, यहाँ पर एक छिपा हुआ है। ठीक है, तो ये आ गया minus P square Q square, ये माइनस थ्री पी क्यू, ये plus seven Q, plus minus घटेगा ना, लेकिन बड़ा का साइन लिखेंगे, प्लस है तो प्लस लिखेंगे, प्लस सात में से तीन जाएगा चार पी क्यू हो जाएगा, चार और पाँच ये नौ हो जाएगा, ये आपका आंसर। ठीक है, आया समझ में? अब इसका चार नंबर देखो, चार नंबर क्या है, L square plus M square, L square plus M square, उसके बाद M square plus N square, M square plus N square और N square plus L square, N square plus L square, ये आया। अब देखो क्या करते हैं, सबसे पहले ब्रैकेट लगाएंगे L square plus M square, और ये प्लस है तो प्लस, और ये हो जाएगा M square plus N square plus N square plus L square. ठीक है, अब देखो तो क्या करेंगे, ये L square plus M square, ये हो जाएगा M square plus N square, और ये हो जाएगा N square plus L square. ठीक है, अब देखो तो ये एल स्क्वायर और एल स्क्वायर दोनों को जोड़ेंगे तो टू एल स्क्वायर हो जाएगा, एम स्क्वायर एम स्क्वायर ये टू एम स्क्वायर हो जाएगा, एन स्क्वायर एन स्क्वायर जोड़ेंगे टू एन स्क्वायर हो जाएगा। तो ये देखो आपका इतना पर भी आंसर हो गया। नहीं चाहते हो तो इसमें से सब में देखो दो कॉमन मिल रहा है, दो कॉमन ले लो तो क्या हो जाएगा L square plus M square plus N square, ये देखो आपका आंसर हो जाएगा। आया समझ में सबको? कोई डाउट नहीं है किसी को? सबको समझ में आ गई बातें? चलो बहुत बढ़िया। अब क्वेश्चन नंबर टू है कि subtract four A minus seven A B plus three B plus twelve from twelve A minus nine A B plus five B minus three. देखो इस क्वेश्चन को पहले हम एक बार राइट करते हैं और इस क्वेश्चन को ना, क्वेश्चन नंबर जो टू का ए है, ए बी सी तीनों का बता रहे हैं। बहुत सारे बच्चे इसमें कन्फ्यूजन होते हैं, बट आपको नहीं होना है, ठीक है ना, ध्यान देना है कैसे सब्ट्रैक्ट किया जाएगा। क्वेश्चन है कि four A minus seven A B plus three b plus twelve from twelve a minus nine a b plus five b minus three. ठीक है, देखो सबसे पहले क्या करते हैं, ये देखो four a minus seven a b plus three b plus twelve. ठीक है, अब देखो सबसे पहले इसमें क्या डाउट होता है बहुत सारे स्टूडेंट को कि जो क्वेश्चन कहा है ना कि इतना को इतना में से माइनस करना है, तो अभी हमने भी जो कर रहा था इसमें से इसको माइनस करने जा रहा था, तो हमारे 50% ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कि इनमें से मतलब इसमें से इसको माइनस कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट नहीं किया जाता है। इसका पूरा पढ़ोगे और समझोगे तो ये सेंटेंस क्या है कि सब, सब्ट्रैक्ट इतना फ्रॉम इतना, मतलब इतना में से इसको माइनस करना है, ये नहीं कि इसमें से इसको माइनस कर दोगे बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो ये काम आप लोग भी नहीं करिएगा, ये हम गलत इसलिए किए हैं कि आपको याद रहेगा मेरी बात कि सर का भी एक बार गलत हुआ था। ठीक है, अब बोलोगे नहीं ना, उस क्वेश्चन को सेंटेंस को पढ़ो पूरा क्या बोला है तब बनाना, नहीं तो ऐसे ही दिख गया इसमें से इसको माइनस कर दोगे गलत हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें से इसको माइनस करना है, तो क्या है twelve a minus nine a b plus five b minus three, और अब करो इसको सब्ट्रैक्ट, इसमें से यहाँ माइनस का साइन लगा देंगे और ये हो जाएगा four a minus seven a b और plus three b minus sorry plus twelve. ये क्वेश्चन है। अब करो तो ये देखो twelve a minus nine a b plus five b minus three और ये माइनस फोर ए और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, क्योंकि ये जो माइनस है सब में मल्टीपल कर रहा है, तो माइनस और ये प्लस माइनस हो गया, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, माइनस और प्लस ये माइनस होगा, ये मल्टीपल करना सीख जाना, माइनस माइनस और प्लस है ना, ये माइनस हो जाएगा। अब देखो तो क्या होगा, ट्वेल्व ए में से माइनस फोर ए जाएगा तो ये होगा eight a, minus nine a b में से प्लस सेवन ए बी जाएगा तो माइनस टू ए बी हो जाएगा, फाइव बी में से माइनस थ्री बी जाएगा प्लस टू बी आएगा क्योंकि ग्रेटर का साइन लिखा जाएगा, माइनस थ्री और माइनस ट्वेल्व माइनस फिफ्टीन हो जाएगा। ये देखो आपका एक्चुअल आंसर होगा। ऐसे नहीं करना है मेरे भाई, नहीं तो आंसर आपका गलत आ जाएगा। ठीक है, आप चेक कर सकते हो जा करके आंसर। बी नंबर देखो क्या है, सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट क्या करना है, three x y plus three x y plus five y z, five y z minus seven z x, seven z x from क्या है, five x y, five x y minus two y z, minus two y z और minus two z x, minus two z x और ten x y z plus ten x y z, ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ध्यान देना, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो क्या है, five x y minus two y z minus two z x plus ten x y z, और सब्ट्रैक्ट करना है इसको, three x y plus five y z minus seven z x, ठीक है। अब करो इसको, ब्रैकेट को हटाएंगे तो five x y minus two y z minus two z x plus ten x y z, ठीक है। और ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा थ्री एक्स वाई, ये minus plus minus five y z और ये minus minus plus seven z x, ठीक है। अब यहाँ देखो ये फाइव एक्स वाई है और ये माइनस थ्री एक्स वाई है, इसको माइनस करेंगे तो कितना होगा, टू एक्स वाई हो जाएगा। ये माइनस टू वाई जेड है और ये माइनस फाइव वाई जेड है, तो माइनस माइनस क्या होगा, प्लस होगा, लेकिन ग्रेटर का साइन लिखा जाएगा, सेवन वाई जेड हो गया। माइनस टू जेड एक्स है प्लस सेवन जेड एक्स है, तो प्लस में से माइनस करेंगे तो क्या होगा, ग्रेटर का साइन लिखेंगे और घटा देंगे, ये जेड एक्स हो जाएगा। और एक्स वाई जेड इसके जैसा कोई नहीं है तो ज्यों का त्यों लिख देंगे, ten x y z your answer. Okay, समझ में आया सबको, किसी को कोई डाउट नहीं है। चलो सी नंबर देखते हैं। सी नंबर योर क्वेश्चन है कि subtract, subtract four p square q, four p square q minus three p q, minus three p q plus five p q square, five p q square minus eight p, minus eight p plus seven q, plus seven q minus ten from Eighteen minus three P, eighteen minus three P minus eleven Q minus eleven Q plus five P Q plus five P Q minus two sorry minus two P Q square plus five P square five P square Q. ये क्वेश्चन है। आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, बहुत ही ईजी है। सबसे पहले तो ब्रैकेट लगाएंगे, four P square Q minus three P Q plus five P Q square minus eight P plus seven Q minus ten. और सॉरी फिर से हमारा देखो भी मिस्टेक हो गया आप लोग के जैसा ही। आ, इसमें से इसको माइनस करना है ना, ये हमने भी उल्टा लिख रहा था, इसके लिए आप लोग से दिल से सॉरी। और प्लीज़ मेरे गलती से आप लोग सीख जाइएगा, ठीक है ना, बार बार आप लोग गलती नहीं करिएगा। Eighteen minus three P minus eleven Q plus five P Q minus two P Q square plus five P square Q, bracket लगा देंगे और बीच में क्या होगा माइनस, तो इसको सब्ट्रैक्ट करना है। इसको लिखेंगे क्या है, four P square Q minus three P Q plus five P Q square minus eight P plus seven Q minus ten. ये हो गया। अब इसको करते हैं आगे, तो देखो eighteen minus three P minus eleven Q plus five P Q minus two P Q square plus five P square Q, और माइनस को यहाँ से मल्टीपल कर देंगे, minus four P square Q minus minus plus three P Q minus plus minus five P Q square minus minus plus eight P plus minus minus seven Q minus minus plus ten. ये हो गया। अब देखो जो कटेगा कटाएंगे, जो ऐड करने वाला होगा ऐड करेंगे। तो ये एटीन और ये टेन एक जैसा है ना, दोनों को ऐड कर देंगे, ये ट्वेंटी एट होगा। ये थ्री पी है और कहीं पी वाला है क्या, यहाँ है, यहाँ है, तो एट में से थ्री को माइनस करेंगे तो क्या होगा, प्लस फाइव पी हो जाएगा।
क्यू वाला कहीं है, यहाँ है, तो इलेवन और सेवन दोनों तो माइनस में ऐड कर देंगे, ग्रेटर का साइन माइनस है तो ये हो जाएगा minus eighteen Q. Five P Q और कहीं पी क्यू है क्या, पी क्यू फाइव और थ्री एट पी क्यू हो जाएगा। बस सही से ऐड सब्ट्रैक्ट कर देना है। Minus two P Q square है और यहाँ minus five P Q square, दोनों माइनस है, माइनस का साइन रहेगा और इसे जोड़ देंगे सेवन पी क्यू स्क्वायर। ये फाइव पी स्क्वायर क्यू है और ये फोर पी क्यू स्क्वायर है, ये प्लस और ये माइनस, तो कितना होगा, ग्रेटर का साइन लिखेंगे तो पी स्क्वायर क्यू हो जाएगा। और यहाँ से हमारा कंप्लीट होता है ये आंसर। ठीक है, आप सही से करोगे आराम से बना लोगे, कोई डाउट नहीं होगा। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा 8.1 भी कंप्लीट होता है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। कोई डाउट हो तो आप ज़रूर बताइएगा। और जिनको लगता है कि क्लास एट की पूरी मैथ पढ़नी है, हमारा मैथ वीक है, हमारा मैथ बहुत ही स्ट्रॉन्ग करना है, आप हमारे ऐप के थ्रू ज्वाइन कर सकते हो। ऐप का जो नाम है Carb Academy ऐप है, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है, या प्ले स्टोर पर जा कर के सर्च करिए, जो चैनल का नाम है ना Carb Academy, वहीं सर्च करिएगा, ऐप Download करिएगा। Download करने के बाद अपना कोर्स खरीद सकते हैं। यदि आपको कोई करने नहीं आता है कैसे क्या करना है, कैसे ज्वाइन करेंगे, इस नंबर पे eight three eight three eight nine six one one nine पर कॉल करके आप सर से बात कर सकते हो कैसे क्या करना है। ठीक है, तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.